एक बार की बात है, एक छोटे से शहर में रहती थी एक खूबसूरत सी लड़की जिसका नाम प्रिया था। प्रिया को स्कूल जाना बहुत पसंद था और वह हर दिन सुबह सुबह अपने साइकिल पर चढ़कर स्कूल जाती थी। प्रिया को अपने साइकिल पर स्कूल जाना बहुत अच्छा लगता था। वह हवा में अपने बाल लहराते हुए और सूरज की रोशनी में मुस्कुराते हुए स्कूल जाती थी। उसे रास्ते में अपने दोस्तों से बात करना और उनके साथ हंसना बहुत पसंद था। एक दिन प्रिया की माँ ने उसे बताया कि वह शाम को ट्यूशन क्लास जाएगी। प्रिया पहले तो थोड़ी निराश हो गई क्योंकि वह रात में साइकिल चलाने से डरती थी। लेकिन फिर उसने सोचा कि वह अपने साइकिल पर ट्यूशन क्लास जाकर अपनी बहादुरी दिखा सकती है। शाम होने पर प्रिया ने अपने साइकिल पर लाइट लगाई और ट्यूशन क्लास के लिए निकल पड़ी। रास्ते में उसे थोड़ा डर लग रहा था, लेकिन वह अपने साइकिल को तेजी से चलाती रही और वह जल्द ही ट्यूशन क्लास पहुँच गई। ट्यूशन क्लास में प्रिया ने बहुत अच्छे से पढ़ाई की। उसे अपने टीचर की बातें समझने में कोई दिक्कत नहीं हुई और वह जल्दी जल्दी सवालों का जवाब देती थी। ट्यूशन क्लास खत्म होने के बाद प्रिया फिर से अपने साइकिल पर चढ़कर घर चली गई। अब उसे रात में साइकिल चलाने में डर नहीं लग रहा था। वह जानती थी कि वह बहादुर है और वह कुछ भी कर सकती है। जब प्रिया घर पहुँची तो उसके माता-पिता बहुत खुश हुए। उन्होंने प्रिया को बताया कि वह बहुत बहादुर है और वह उस पर बहुत गर्व करते हैं। प्रिया को भी अपने साइकिल पर ट्यूशन क्लास जाने पर बहुत अच्छा लगा। उसने सीखा कि अगर हम अपने डर पर काबू पा लें तो हम कुछ भी कर सकते हैं। एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में रहता था एक छोटा लड़का जिसका नाम राजू था। राजू को जानवरों से बहुत प्यार था और वह अक्सर गांव के पास के जंगल में जाकर जानवरों को देखने जाता था। एक दिन राजू जंगल में घूमते हुए एक छोटे से मेंढक को देखकर रुक गया। मेंढक बहुत खूबसूरत था और उसकी हरी भरी त्वचा पर सुनहरे धब्बे थे। राजू को मेंढक बहुत पसंद आया और वह उसे अपने घर ले गया। राजू ने मेंढक का नाम मोटू रखा। वह मोटू को बहुत प्यार करता था और वह उसे हर दिन खाना खिलाता था और उसके साथ खेलता था। मोटू भी राजू से बहुत खुश था और वह राजू के साथ रहना पसंद करता था। एक दिन राजू और मोटू जंगल में घूम रहे थे। जंगल में बहुत सारे जानवर थे और राजू और मोटू को उन्हें देखकर बहुत मजा आ रहा था। वे बंदरों को पेड़ों पर कूदते हुए देखते थे, हिरणों को घास खाते हुए देखते थे और चिड़ियों को गाते हुए सुनते थे। राजू और मोटू एक दिन जंगल में घूम रहे थे जब उन्होंने एक बड़े से सांप को देखकर डर गए। सांप बहुत गुस्से में लग रहा था और वह राजू और मोटू पर हमला करने के लिए तैयार था। राजू बहुत डर गया और वह रोने लगा, लेकिन मोटू बहुत बहादुर था और वह सांप से लड़ने के लिए तैयार हो गया।
मोटू ने सांप पर छलांग लगाई और उसकी पूंछ पर काट लिया। सांप बहुत दर्द से चिल्लाया और वह जंगल में भाग गया। राजू को मोटू की बहादुरी पर बहुत गर्व हुआ। उसने मोटू को गले लगा लिया और उसका शुक्रिया अदा किया। राजू और मोटू अब और भी अच्छे दोस्त बन गए। राजू और मोटू हर दिन जंगल में जाते थे और वे बहुत खुश थे। उन्होंने सीखा कि दोस्ती बहुत ताकतवर होती है और यह किसी भी मुश्किल को दूर कर सकती है। एक बार की बात है, एक छोटे से शहर में रहती थी एक खूबसूरत सी लड़की जिसका नाम मीरा था। मीरा को बचपन से ही एनीमे देखना बहुत पसंद था और वह अक्सर अपने दोस्तों के साथ एनीमे देखती थी। वह एनीमे के रंग बिरंगे किरदार, रोमांचक कहानियां और खूबसूरत संगीत से बहुत प्रभावित थी। मीरा ने सोचा कि क्यों न वह खुद ही एक एनीमे फिल्म बनाए। वह अपने कंप्यूटर पर एनीमे बनाने की प्रैक्टिस करने लगी और उसने कई तरह के एनिमेशन सॉफ्टवेयर सीखे। वह रात दिन मेहनत करती थी और उसने अपने एनीमे बनाने के सपने को पूरा करने के लिए कभी हार नहीं मानी। कुछ सालों बाद मीरा ने अपनी पहली एनीमे फिल्म बनाई। उसकी फिल्म को लोगों ने बहुत पसंद किया और उसे कई पुरस्कार मिले। मीरा बहुत खुश थी कि उसने अपना सपना पूरा कर लिया है और वह अब एक सफल एनीमे फिल्म मेकर बन चुकी थी। मीरा ने अपनी सफलता के बाद भी मेहनत करना नहीं छोड़ा। वह हर दिन नई कहानियां लिखती थी और नए एनिमेशन सॉफ्टवेयर सीखती थी। वह चाहती थी कि वह ऐसी एनीमे फिल्में बनाए जो दुनिया भर के लोगों को प्रेरित करे और उन्हें खुशी दे। मीरा की कहानी हमें सिखाती है कि अगर हम अपने सपनों को पूरा करना चाहते हैं तो हमें कभी हार नहीं माननी चाहिए। हमें मेहनत करनी चाहिए, लगन से काम करना चाहिए और कभी भी अपने सपनों को छोड़ नहीं देना चाहिए। अगर हम ऐसा करेंगे तो हम भी अपने सपनों को पूरा कर सकते हैं और दुनिया में कुछ अच्छा कर सकते हैं।